दूले और दुलहन की रंगबाजी, दना दन जोके चार फायर ओपन कार में रंगबाजी का विडियो वायरल रंगबाजी में फस गई चेर्मन साहब की बटिया पुलिस अब निकाल रही बाल की खाल ओपन कार में दना दन फायरी एक नहीं, ताबड तोड चार फायर ससराग पहुचने से पहले दुलहन की सोचल मीटिया पर धमाकेदार एंट्री से पुलीस परिशान है और अब नई नवेली जोडी बड़ी मुसीबत में फस गई है जैसा कि आप स्क्रीन पर देखी रहे हैं ओपन कार है, दुलहा ड्राइविंग सीट पर है और दुलहन उसके बगल में और फिर दुलहे और दुलहन की ताबर तोड फायरिंग सुरुखियों में ये वाइरल वीडियो यूपी के मेरट जिले का है पुलीस ने मुकदमा दर्च कर धाय धाय करने वाली जोड़ी का भी पता लगा लिया है फिलहार ये मामला मीडिया की सुर्खियों में है पता चल रहा है कि फायरिंग करने वाली दुलहन मेरट जिले की नगर पंचायत मवाना के चेर्मेंट अयूप कालिया की बेटी अर्शी है अर्शी का निकाह एहतिया शाम नामक यूवक से हुआ निकाह के बाद विदाई का वक्त था दुलह एहतिया शाम खुली कार में अपनी दुलहनिया अर्शी को ले कर निकलने वाला था चेर्मेंट साहब के घर पर लोग जमा भी थे मगर इसी दोरान एहतिया शाम ने पिस्टल निकाली और अर्शी का हाथ पकड़ा और तड़ा तड़ कर दिया चार फायर फिलहाल किसी ने दुलह और दुलहन की रंगबाजी वाले खरकत कैमर में कैद कर ली और फिर जो हुआ वो आपके सामने है अब मेरट की पुलिस अर्शी और एहतिया शाम की तलाश कर रही है नहीं जिस पिस्टल से फाइरिंग हुई वो पिस्टल लाइसेंसी है या फिर गेर कानूनी इसकी जानकारी पुलीस की जाच में होगी फिलहाल अभी तक आरोपी की तरफ से पिस्टल का लाइसेंस पुलीस को नहीं दिया गया जिससे दूलह और दूलहन पर नाजायस असलहा रखने की धारा भी बढ़ सकती है यूरो रिपोर्ट एंटी टीवी भारत